यूबा कॉंग्रिस हिमाचिल परदेश में अब मुख्या मंत्री और मंत्रियों के आवासों का गिराब करेगी और दर्ना परदर्शन होगा ये बात युबा कॉंग्रेस के हिमाशिल परवारी जगदेव गागा ने नैना देवी मंदिर में दर्शन करने के उपराद पत्रकारों से बातचीत करते हुए कही उनके साथ इस मौके पर लोग सबक शेतर हमिरपूर के कॉंग्रेस महासिचिव हरीश गौतम भी मौजूद थे युबा कॉंग्रेस हिमाशिल परदेश में अब मुख्यों मंत्री और मंत्रियों के आवासों का गेराब करेगी और धर्ना परदर्शन होगा ये बात युबा कॉंग्रेस के ही माशिल परवारी जगदेब गागा ने नैना देबी मंदिर में दर्शन करने के उप्लाद पत्रकारों से बात चीत करते हुए के ही उनके साथ इस मौके पर लोग सबक शेतर हमिरपूर के कॉंग्रेस महासिचिव हरीश गौतम भी मौजू चुनाबों के बावाओं से बात हैं आख बीटी पैटि पज्याओ अव्यान के तहत लोगों से बोट लिये थे लिकिन आज है पर्देस में बेटियों के सेफ जो अत्यचार हो रहे हैं उनके मामले बढتे ही चले जा रहे हैं इसके अलावा उन्होंने बेटिesen में बेटियो मुख्य बेपसाय है लोगों का और परदेश की सड़कें खसता हाल है जिसके कारण लोगों को भारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है उन्होंने कहा कि परदेश सरकार हर मोर्चे पर भी फड़ रही है इस सरकार के समय में गोटाले ही गोटाले हो रहे हैं जबकि विका प्रदेश की कारेयर ठप पड़ गए हैं उन्होंने कहा कि युबा कंग्रेश चुप रहने वाली नहीं है और युबा अपनी लाडाई अपना अभियान जारी रखेगी परदेश के मुख्या मंत्री को उन्होंने ग्यापन सौपा उस पर अगर जल्द कारवाई नहीं हुई तो आने वाल इस में मंत्रियों के और मुख्यों मंत्री के आवास का ग्याप किया जाएगा ताकि युबाओं को नियाय मिल सके और परदेश की जनता का भिकास हो चके में बढ़ रही है बेजगर बढ़ रही है सरकार आने से पहले उन्होंने बोला थे कि हम हर गर में हर नौजमान को बेटी बचाओ बेटी पड़ाओं मेहलाओं पर चोटी सोटी युटी बच्चियों पर हर रोज अक्या जारू है उसके खिलाफ मारा मिलान सबगर गराब थ करें बढ़ गराब जिसमें पूरे परदेश से तमान साथियों ने वो दिन बेदान सब्गर गराब कर दिया हमारे राष्टि यह देख शीरी बीवी नौजी वहां पर आय थे उन्होंने इस बिदान सब्गर गराब दिया और अच्छे लोगोंने बहुत जलाब गराब गर कि हर इक नौजवान को जो आशाथ ही इन से कि हमेर्जगार में नहीं मिला पूरे परदेश में जो बिल्कुल सीन के उनको पता नहीं क्या होना क्या करना है हर रोज कोई ने कोई कहानीन की आ रही है जो इनने बोला का वो बिल्कुल उस चीज पर काम नहीं कर रहे हैं इन तमाम मुद्धों को लेकर कांगर्स पार्टी युवा कॉंस पार्टी लोगों की लड़ाई गड़ती रही हमेशा सख्कों पर लोगों के लड़ती रही है यह विदानसवा गड़ाम है हमारे लड़ाई के बाद हमने सेम साथ को एक मांग पतर भी दिया अगर उस पर कोई गवर नहीं था तो तो दबारा कभी में हम इनको वाल्टी मेटम देखें यूट को बरसन का घिराव करेंगी मलेस निवास ताम करेंगी हमने पूछ और आगे